आज हम तिल की कुरडई बनाएंगे। जिस तरह से हमने सफ़ेद कुरडई बनाने के लिए गेहूं का चीक बनाया था, उसी तरह से हम चीक बनाकर उसकी तिल की कुरडई बनाएंगे।
हमने गेहूं का चीक बनाने के लिए यहाँ गेहूं लिए हैं। गेहूं को अच्छे से साफ कर लिया है। गेहूं को इस तरह से धोकर ज़्यादा पानी में भिगोकर रखना है। हमें ये 3 दिन तक भिगोकर रखना है। चौथे दिन हम गेहूं को चेक कर लेंगे। इस तरह से गेहूं को दबाकर देखना है। अगर इसमें से चीक निकल आए तो हमारे गेहूं अच्छे से भीग गए हैं। अगर चीक ना निकले तो 1-2 दिन और भिगोकर रख सकते हैं। अब हम गेहूं को छान लेंगे। अब हम ऊपर से पानी डालेंगे या फिर आप धो भी सकते हैं, लेकिन ज़्यादा रगड़ के नहीं धोना है।
अब हम गेहूं को पीस लेंगे।
से हमें पिसे हुए गेहूं को 3 पानी में अच्छे से धो लेना है। इस तरह से हमें गेहूं को पीसना है, ना ज़्यादा बारीक और ना ज़्यादा दरदरा, पूरे गेहूं भी नहीं आने चाहिए। अब हम इसको एकदम बारीक छन्नी से छान लेंगे। आप एक कॉटन के कपड़े से भी छान सकते हैं। इस तरह से हम सारे पानी को छान लेंगे। हमने गेहूं धोने के लिए बहुत ज़्यादा पानी का इस्तेमाल किया है, क्योंकि हम इसको छानकर एक बड़े बर्तन में रात भर के लिए ऐसे ही रख देंगे और दूसरे दिन ऊपर का पानी निकाल लेंगे। अब हम इसे ढककर रात भर ऐसे ही रख देंगे। रात भर ऐसे ही रखा था, इसका चीक नीचे बैठ गया है। हम ऊपर का पानी निकाल लेंगे। इस तरह से एक बर्तन लेकर एकदम धीरे से पानी को निकाल लेना है। इस तरह से हमें सिर्फ पानी निकाल लेना है, नीचे का चीक इसमें नहीं आना चाहिए।
ऊपर का पानी निकालने के बाद नीचे इस तरह से एकदम गाढ़ा चीक बचेगा, हम इसे निकाल कर रख।
हम इस चीक में पानी मिलाकर और एक दिन के लिए रख देंगे। दूसरे दिन फिर से ऊपर का पानी निकाल लेना है। हमने गेहूं पीसने के बाद चीक को 2 दिन के लिए ऐसे ही रखा है, क्योंकि इससे हमारी कुरडई अच्छे से फूल जाएगी और दिखने में भी एकदम सफ़ेद आएगी। अब हम ऊपर का पानी निकाल लेंगे और नीचे जो चिक बचेगा हम उसको पका लेंगे और उसकी कुरडई बना लेंगे। चिक फेंटने के लिए हमें इस तरह का मोटे तले का और एल्यूमिनियम का ही बर्तन लेना है। और चिक फेंटते समय शुरू में 1 मिनट के लिए हमें बड़ी आंच करनी है और बाद में धीमी आंच पर पकाना है। अब हमें चिक को 1 गिलास से माप लेना है। अब हमने यहाँ 1 गिलास चिक लिया है तो हम 2 गिलास पानी लेंगे। अगर हमारा चिक गाढ़ा है तो हमें 2 गिलास ही पानी लगेगा और पतला है तो हमें 1.5 गिलास ही पानी लगेगा। लेकिन हम एक्स्ट्रा पानी इसलिए डाल रहे हैं, अगर अचानक हमारा चिक गाढ़ा हो जाए तो हम उसमें पानी मिला सकते हैं। हमने पानी गर्म करने के लिए रख दिया है। अब हम इसमें नमक मिला लेंगे। हमें नमक को ज़्यादा ही डालना है, क्योंकि अगर नमक कम हो गया तो हमारी कुरडई सूखने के बाद टूट सकती है, इसलिए हमें ज़्यादा ही नमक मिलाना है। हमारा चिक पतला है इसलिए हम आधा गिलास पानी निकाल कर रख देंगे। अब हमारा पानी गर्म हो गया है, हम आधा गिलास निकाल कर रख देंगे और पानी को ढक लेंगे। जब पानी में उबाल आए तब हम इसमें गेहूं का चीक डालेंगे। अब हम इसको चीक डालेंगे और इस तरह से फेंट लेंगे। हमें जल्दी जल्दी और बहुत देर तक इसे फेंट लेना है। हम जितना ज़्यादा फेंट लेंगे उतनी हमारी कुरडई अच्छे से फूलेगी। इस तरह से एक लकड़ी से घुमाते हुए हमें चीक को अच्छे से फेंट लेना है। हमें चीक को जल्दी जल्दी और ज़्यादा देर तक फेंटना है। हमें चीक में बिल्कुल भी गांठें नहीं होने देना है, क्योंकि अगर इसमें गांठें हो गई तो हमें कुरडई बनाने में कठिनाई हो सकती है। हमें चीक को ज़्यादा पतला नहीं बनाना है और ना ही ज़्यादा गाढ़ा बनाना है।
अब हम चिक को फेंटने के बाद 2 मिनट तक ढककर रख देंगे। हमें चिक को ज़्यादा देर तक ढककर नहीं रखना है, क्योंकि इससे चिक में पानी छूट जाता है और चिक पतला हो जाता है। अब हम इसे 2 मिनट ढककर रख देंगे। चिक पकने के बाद इसमें इस तरह से शाइनिंग आ जाती है। अब हम इसे थोड़ा फेंट लेंगे। जब इसमें इस तरह से शाइनिंग आ जाए और चिक में से बुलबुले निकलने लगे तो इसका मतलब है हमारा चिक अच्छे से पक गया है। पकने के बाद चिक से इस तरह से तार आती है। अब हमारा चिक अच्छे से पक गया है। इस तरह से पानी में हाथ डालकर हम चिक पक गया है या नहीं ये चेक कर सकते हैं। अगर कुरडई बनाने के लिए हमने यहाँ एक कटोरी तिल लिए हैं। अब हम चिक में तिल को मिक्स कर लेंगे। आप कम या ज़्यादा भी डाल सकते हैं। चिक को अच्छे से मिक्स कर लेना है। अब हम इस चिक को एक साँचा में भर लेंगे। इस तरह से हमें गोल घुमाते हुए कुरडई बना लेनी है। हमें 2 से 3 बार तक गोल घुमाते हुए बड़ी कुरडई बनानी है, यानी मोटी कुरडई बनानी है, क्योंकि सूखने के बाद ये एकदम पतली हो जाती है। अगर आप एक कपड़े पर कुरडई बना रहे हैं और सूखने के बाद चिपक गई है तो कपड़े को उल्टा कर कर फिर उस पर पानी छिड़के तो कुरडई अपने आप निकल आएगी। इस तरह से हमें सारी कुरडई बना लेनी है। कुरडई बनाने के बाद हमें कुरडई को 2 दिन तक तेज़ धूप में सुखा लेना है। अब हम कुरडई को सुखाने के लिए रख देंगे। सूखने के बाद कुरडई इस तरह से दिखेगी। इस कुरडई को आप बिना फ्राई करके भी खा सकते हैं या फिर फ्राई करके भी खा सकते हैं। हमारी कुरडई एकदम अच्छे से बन गई है। अब हम इसे फ्राई करके देखेंगे।
हमारा तेल गरम हो गया है। अब इसमें कुरडई डालेंगे। इस तरह से हमें कुरडई को फ्राई कर लेना है। ये कुरडई खाने में बहुत अच्छी लगती है। आप ट्राई ज़रूर करें और अच्छी लगे तो लाइक करें और शेयर ज़रूर करें।